असलाम अलेकुम एवरिवान, I hope कि आप सब खेरियत से होंगे और मैं उश्रत फिर से आई हूँ अपना एक न्यू ब्लॉग और न्यू शिडूल के साथ तो आज सबेले से यहाँ पे बारिश हो रहा था, फिर बंद हो गया है और मुझे आज obviously बहुत ज़्यादा काम है, आप समझ ही नहीं पाओगे कि इतना ज़्यादा मेरा आज काम है कि बहुत ही हेक्टिक दिन आज रहेगा मेरे ख्याल से, तो मुझे आज आज आप सोच रहे होंगे कि अलतमस को लेकर मैं अज कहां जा रही हूँ बिकास घर पे यहां पे मभी पापा और भाबी और आयत जो हैं वो लोग भी भूमनेश्वार आने वाले हैं तो इसलिए मुझे अलतमस के काम खतम करके उसको भी कॉलेज लेकर आना पड़ा और मेरा आज एगी क्लास था इसलिए मुझे इतना दिकत नहीं हुआ बिकास अलतमस भी समझदार होने लगा है अलहमदलिल्ला और उसके साथ टाइम भी मैंने स्पेंट किया अच्छा भी लगा और वो भी बहुत खुश है और जब मैं क्लास में इंट्रे हुई तो बच्चे लोग भी देखकर बहुत खुश हुए उसे और मेरा क्लास खतम होत नर्सिंग के थोड़े बच्चे जो है उनका स्ट्रेश बहुत जादा है और अप्रिमेटरी स्ट्रेल्स थोड़े काम है इसलिए बच्चे लोगों ने भी पढ़ाय के बाद अलतमस के साथ एंजॉई किया देन हम लोग क्लास कदम करके ही अपने मतलब जो ट्राविल जो ज साथ मुझे है यह एक नबर मार्केट जो कि वगनेश्वर का सबसे बड़ा मारकेट है और यहां पर एक ची अपको मिल जाए है और नो डाउट यहां पर चीफ प्राइस में बहुत ही कम प्राइस में और आपको हर एक सामान एंग मैंने गुला ना हर एक चीज अपको उपर तो अगर आपने श्याद में कही नेटिव है तो आपको पता ही होगा यह एरिया लेकिन हम लोग बच्पन चाहिए यहां पर हमेशा आना जाना रहता है हमारे की सामां करीब में होता है तो यहां पर बरतन से लेकर कपड़े से लेकर शूज हर एक मैट्रेल आपको अवेलेबल स्टील मिलते हैं स्टील मिलते दूहे की सामान फूट्स वह एक चीजश यहां पर मिल जाता है मेरी ममी अवेले जारी है और उनके सामने आयत और अलसमान और बावًभी जा रही है आप देख सकते हो तो ऐसी तरह दिन खुजरा और फाइनली हम लोग कुछ घर के लिए सामाल लिए मतलब यहाँ पे जो snacks item होते हैं यह बहुत जादा ही tasty और अच्छे होते हैं यह हम लोग ने snacks item घर के लिए खतम हो गया था तो हम लोग ने लिया यहाँ पे different kinds of mixtures रिष्टेर्स, चकली और इन समी का नाम नहीं पता, यह रह एक चीज बहुत टेस्टी है, और जो भाईया में बना कर दे रहे हैं, वह 12 काइंड आप दे रहे हैं, बारा तरह का मिक्सचर को मिक्स करके, वह एक पैकेज में बना कर देते हैं, तो अब भीसली ही होता है, और तो इसलिए यह सारा चीज हम लोग ने खरीदा पिर नेक्स्ट हम लोग आकर पहुंचे हैं यह स्टील के बरतनों के दुकान पे जहां पे स्टेनलेस टेल बहुत ही मजबूत और अच्छे मिलते हैं और बहुत ही चीप प्राइस में मिलते हैं अगर आप यह सारे सामान आप तो ये बहुत है यह सहीं के परनेसे के दुsk जहां दुटेव और यह ज़्याट फैसन की कि दो रहताई है और यह स giving आप मुस्य देखे बहुत थहां आपे साबस्रेमिया और दो भन्म होग और आपने पसंदिव उसपमोंने लिए ट्रला देख रहे हैं लिगाँआब के ल देन एक माइक भी खरीदा है और यह माइक भी बहुत ही अच्छा है जो माइक आप मतलब ऑनलाइन से मगवाते हैं यह जाएगा तो यह माइक भावी ने खरीदा है तो यह टेस्ट कर रही है और माइक और एक ट्राइपड हम दोनों ने खरीदा है यहां पर फिर से हम लोग को थोड़े आयत के लिए और जो वर मेरी जो बड़ी बतीजी है सना उसके लिए भी हम लोग ने लिया चूडी तो हम लोग सब्लों फैमिली जो नहीं यह हैं उन सभी के लिए हम लोग ने चूडी खरीद कर लिया अप तो गाइस सारा सामान हम लोग ने खरीद लिये हैं और अभी थोड़ा रिलक्स कर रहे हैं लसी और जूस पी रहे हैं अभी प्रिकाज मेरी अम्मी का अर्टरारिटीज का प्रॉब्लम है इसलिए वो जादा दूर तक नहीं चल सकती तो हम लोग जितना जदली हो सके अपना सा कररा सामान खरीद कर समयटकर और अभी अर्टन होने वाले हैं तो यह जो रास्ता आप देख रहे हैं यह इंटर ग्रांट का है का यो मार्केट रजांड का है जो की एक रास्ते से कर से निकलकर दूसरे रोस्ते पर जाता है तो यह अलतम शृपङ्छ vaiinc है यहां है वेसे ह करता हैं हैं हम लोग को शौपिंग खतम होता है तो पानी पूरी खानी का मान करता है तो पानी पूरी खाते हैं बैए स्करीम भी खाते हैं और यह मेरा फेबरेट आस्क्रीम वियंकि है कि भी फेवरेट में बच्चों का वी फेवरेट में यह झाए है तो हम कंभी परेए हुआ हर बहुत जादा ताइड हो चुकल्टились लेगे मेकन देख सकते हैं लोह के चेहरे से दिख रहां कि मतलब इतना दूर चल के आयर वही बौत बड़ा बात है और अलतमस गाड़ी में ही सो गया मतलब देख सकते हो कि वो कितना टायर है मेरा बच्चा बिचारा मतलब चल चल के मतलब सुभा तो बारिश हो रहा था लेकिन फिर इतना तेज धूप स्टार्ट हो गया कि हम लोग समझ ही नहीं पाया कि इतना जादा धूप होगा दे रेस्ट कर रही है और अलतमस रेस्ट करके उठ चुके हैं तो थोड़ा टाइम खेलने के बाद शाम को मैं फिर से उनको बढ़ाने के लिए बठाती हूँ चाहे मैं जितना भी टायर्ट हूँ या फिर कुछ भी काम करूँ लेकिन सुबह हो या फर शाम जब भी वक्त मिलता है मैं उनको अलतमस को हाफ एन आउर के लिए स्टुड़ी के लिए बिठाती हूँ जरूर चाहे जो भी काम आजाए लेकिन अलतमस के स्टुड़ी फर्स होता है फर्स प्रायर्टी मेरे लिए लिकाज अगर एक चीज़ जयाद र चाहे आपका कोई भी कोई साभी काम हो वो लेट हो जाए बाद में देखा जाएगा कोई प्राब्लम नहीं है लेकिन बच्चा आपके लिए फर्स प्रायर्टी होना चाहिए तो इसी तरह उनका पढ़ाई जब खतम होता है फिर दोनों भाई बैंस के लिए मैं बिठाती जाता है तो इसे तरह फुल डे बहुत ही एंजॉयमेंट रहा कि I hope आप सबको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तब तक के लिए आला हाफिज